मिहिका अपनी दो ननंद खुशी और अग्नि के साथ रहती है। खुशी एक बहुत ही गुणी और अच्छे स्वभाव की लड़की होती है। वही दूसरी तरफ अग्नि अपने नाम की तरह हर वक्त गुस्से से गर्म तवे की तरह तपी हुई होती है। एक दिन की बात है, जब मिहिका की तबीयत खराब होती है तभी उसे घर के कामों में खुशी मदद करने लगती है। मिहिका भाभी, बैठे बैठे आप कपड़ों की घड़ी कर दो, मैं छज्जे की सफाई कर देती हूँ। नहीं खुशी, मैं कर दूंगी। भाभी, आप मेरी बात मानिए, मैं कर दूंगी ना। आप जाइए, आराम से बैठकर कपड़ों की घड़ी कीजिए। Thank you खुशी, तुम बहुत अच्छी हो, लेकिन आपसे ज्यादा नहीं भाभी। जहां एक तरफ खुशी अपनी भाभी की इतनी मदद कर रही होती है, वहीं दूसरी तरफ अग्नि आराम से सोफे पर पैर पसार कर टीवी देखते हुए पॉपकॉर्न खा रही होती है और ये देखकर उसकी माँ मंजरी गुस्सा हो जाती है। अरे निकम्मी लड़की, वहां पर खुशी मिहिका की कितनी मदद कर रही है और तू तू यहाँ पर निर्लज्ज की तरह बैठे हुए आराम फरमा रही है। ऐसा नहीं कि अपनी बीमार भाभी की तनिक मदद कर दे, बाकी किसी चीज में नहीं, लेकिन बेशर्मी में तो तूने महारत हासिल की है। देखो मम्मी, जब मिहिका भाभी को खुशी से ही मदद लेनी है तो उन दोनों के बीच में मैं अपनी टांग क्यों अड़ाऊं? और वैसे भी उनकी चहेती ननंद तक खुशी ही है, मैं थोड़ी हूँ। अरे नालायक लड़की, उसने खुशी से भी मदद नहीं मांगी है, खुशी तो खुद से गई है उसकी मदद करने। वैसे गुण तुझ में थोड़ी ना है, पता नहीं किस पर गई है तू। नास पीटी कहीं की, बस ठूसने और शाइनिंग मारने को आता है तुझे, और कुछ नहीं आता। कुछ सीख अपनी बहन से। इतना कहकर मंजरी वहां से चली जाती है। जब देखो तब सुनाती रहती है मम्मी, बहुत तरफदारी करती हो ना उस खुशी की। अब देखो मैं कैसे उसके काम बिगाड़ती हूँ और उसे सबसे डांट पड़वाती हूँ। आज अगर इस खुशी की क्लास नहीं लगवाई तो मेरा नाम भी अग्नि नहीं। फिर अग्नि चुपके से रसोई में जाती है और वो खुशी ने बनाए हुए खाने में ढेर सारी मिर्च डाल देती है। लेकिन तभी वहां पर मिहिका आ जाती है और वो उसे रोक लेती है। अग्नि, ये तुम क्या कर रही हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? अरे इतनी मिर्च क्यों डाल रही थी? शायद मैं जानती हूँ, ताकि सबको तीखा लगे और डांट खुशी को पड़े। क्यों, सही कहा ना मैंने? वो मैं, हे भगवान, अरे अगर कुछ काम नहीं कर सकती तो उसे बिगाड़ा भी मत कर चुड़ैल। कितनी बार समझाया है तुझे मैंने। अरे अग्नि, कभी तो कुछ अच्छा कर लिया करो। इतनी बुराई क्यों भर रखी है तुमने अपने मन में? काम की ना काज की, दुश्मन अनाज की। चल अब जा यहाँ से और अपना काम कर, बेवकूफ लड़की। पहले तो अग्नि खुशी पर ही गुस्सा थी, लेकिन अब वो मिहिका पर भी गुस्सा हो जाती है और वो अब उन दोनों को सबक सिखाने का तय करती है। फिर एक दिन, कान खोलकर सुन ले मेरी बात, अगर इस बार भी तुझे कम मार्क्स आए तो देखना तेरी कॉलेज ही बंद कर देंगे हम। खुशी हर एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाती है, तो फिर तू क्यों नहीं ला सकती? अब ज्यादा मत सुना, लाऊंगी मैं अच्छे मार्क्स, अब जाओ यहाँ से। फिर उस रात खुशी अग्नि के कमरे में आती है। अग्नि, मेरे पास कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिनके ऊपर क्वेश्चन जरूर आएंगे एग्जाम में, तुम भी उन्हें नोट कर लो ताकि पढ़ने में आसानी होगी। नहीं नहीं, मुझे कोई जरूरत नहीं है तुम्हारे इम्पोर्टेंट टॉपिक की, मैं कर लूंगी अपनी पढ़ाई, तुम निकलो यहाँ से। ज्यादा अच्छाई की मूर्त बनने की जरूरत नहीं है, समझी तुम? लेकिन अग्नि, मैं तो तुम्हें, I said get out. फिर अग्नि खुशी के मुंह पर दरवाजा बंद कर देती है। इस खुशी और मिहिका भाभी को तो मैं सबक सिखा कर ही रहूंगी। इसकी हॉल टिकट भाभी के पास है ना, उसे तो मैं गायब कर देती हूँ, फिर आएगा असली मजा। फिर अग्नि चुपके से मिहिका के कमरे में जाकर खुशी की एग्जाम हॉल टिकट चुरा लेती है और जब अगली सुबह एग्जाम जाने से पहले हॉल टिकट नहीं मिलती तभी सभी लोग परेशान हो जाते हैं। हे राम, मीका बहू, तुझे ध्यान देना चाहिए था ना। जाने दीजिए माँ, अब भूल किससे नहीं होती। लेकिन भाभी, अब मैं क्या करूं? कुछ सॉल्यूशन दीजिए ना। मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा खुशी कि हम क्या करें। तभी मिहिका की नजर अग्नि के पास चली जाती है, जो डाइनिंग टेबल पर बैठकर मन ही मन हंसते हुए नाश्ता करती है। लगता है ये सारा किया धरा अग्नि का ही है, इसीलिए इसके मन में इतने लड्डू फूट रहे हैं। फिर मिहिका फौरन अग्नि के कमरे में चली जाती है और वहां से हॉल टिकट लाकर उसे सबको दिखाती है। ओ तेरी, ये आपको कैसे मिला? तुम्हें क्या लगता है अग्नि, तुम चालाक हो? अरे मुझे समझ आ गया था कि ये कांड तुमने ही किया है, और तुम अपने कमरे में चीजें कहाँ छुपाती हो वो तो हम सबको पता है। अरे अब तो सुधर जा घनचक्कर लड़की है, तुझे क्यों समझ में नहीं आता? अपनी इन घटिया हरकतों की वजह से सबकी नाक में दम करके रखा है तूने। अरे अपनी ही बहन और भाभी से दुश्मनी कौन पालता है? आगे जाकर क्या करेगी क्या पता। अरे तूने जितनी मेहनत मेरा हॉल टिकट गायब करने में की है, उतनी ही मेहनत अगर पढ़ाई पे कर लेती तो वो तेरे ही काम आ जाती। एक खुशी की बच्ची, तू तो अपना मुंह बंद ही रख। अग्नि, अपनी बहन से ऐसे बात मत करो, वरना तेरी अच्छे से खबर लूंगी मैं, समझी ना तू? फिर थोड़े दिनों बाद मंजरी का जन्मदिन होता है, जिसके लिए मिहिका और खुशी दोनों तोहफे की प्लानिंग करने लगते हैं। मिहिका भाभी, आप इस बार माँ को जन्मदिन पर क्या देने वाले हो? मैं सोच रही हूँ कि उनकी पसंद की वो बनारसी साड़ी दे दूं, जो हाल ही में माधुरी दीक्षित ने एक इवेंट में पहनी थी। वो साड़ी माँ जी को भी बहुत पसंद आई थी। अरे वाह, क्या बात है भाभी, आपका तोहफा देखकर तो माँ बहुत खुश हो जाएगी। उम्मीद तो यही है खुशी। वैसे तुम क्या देने वाली हो माँ जी को? भाभी, मैं इस बार अपने हाथों से माँ को उनकी पेंटिंग बना कर दूंगी, जो वो अपने कमरे में फ्रेम करके रखेगी। अरे वाह, ये तोहफा तो माँ जी को बहुत पसंद आएगा। मिहिका और खुशी की सारी बातें अग्नि चुपके से सुन लेती है और वो तय करती है, अब देखना तुम दोनों कि मैं कैसे तुम दोनों के तोहफे बिगाड़ूंगी, और जब वो बिगड़े हुए तोहफे मम्मी देखेगी तभी गुस्सा होकर वो तुम दोनों की अच्छी क्लास लेगी। <laughs> मिहिका अपने तोहफे की पैकिंग करती है, वहीं दूसरी तरफ खुशी अपने हाथों से दिन रात जाग कर मंजरी की पेंटिंग बनाती है। लेकिन जन्मदिन के एक रात पहले अग्नि चुपके से खुशी के कमरे में जाती है। अब ये माँ की पेंटिंग बदली जाएगी इस चुड़ैल की पेंटिंग से। <laughs> और सेम ऐसे ही मैं भाभी का तोहफा भी बदल दूंगी। उस बॉक्स में से साड़ी निकालकर मैं उसमें कचरा भर दूंगी। चुड़ैल की पेंटिंग और कचरे वाला तोहफा, ये देखकर तो मम्मी का पारा हाई हो जाएगा। <laughs> फिर अगले दिन, जन्मदिन मुबारक हो माँ जी, हमेशा खुश रहिए। जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं माँ। ये तोहफा आपके लिए, आपकी पेंटिंग बनाई है मैंने, खोलकर देखिए तो।
और ये तोहफा मेरी तरफ से माँ जी। धन्यवाद मिहिका बहू, धन्यवाद खुशी बिटिया। लेकिन जब मंजरी उन तोहफों को खोलती है तब कचरा और चुड़ैल की पेंटिंग देखकर मंजरी बहुत गुस्सा हो जाती है। ये सब क्या है? तुम दोनों ने मेरा मजाक उड़ाने के लिए ये सब किया? अरे इतनी नीचे कैसे गिर सकती हो तुम दोनों? मुझे तुम दोनों से ऐसी उम्मीद नहीं थी। बाप रे, भाभी, खुशी, अरे वैसे तो तुम दोनों बड़ी अच्छी बनती हो, लेकिन आज के इस स्पेशल दिन पर माँ का दिल क्यों दुखाया तुम दोनों ने? इतना गंदा काम करके क्या मिला तुम्हें? लेकिन माँ जी, ये सब हमने नहीं किया है, हमारा विश्वास कीजिए। मैंने तो आपके लिए साड़ी लाई थी। हाँ माँ, भाभी बिल्कुल सही कह रही है। अरे मैंने भी आपके लिए रात भर जागकर आपकी एकदम सुंदर सी पेंटिंग बनाई थी, लेकिन ये कैसे हुआ क्या पता। झूठ मत बोलो अब। मम्मी, इन दोनों की चिकनी चुपड़ी बातों में आने की कोई जरूरत नहीं है। अरे ये दोनों भी आपको बेवकूफ बना रही है, तो फिर क्या तुझ पर भरोसा करूँ क्या? तेरी चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाऊं? यही चाहती है ना तू? क्यों, सही कहा ना मैंने? मतलब ये आप क्या कह रही हो मम्मी, मैं कुछ समझी नहीं। अरे तुझे क्या लगा कि इस बार भी तू बाजी जीत जाएगी? अरे मूर्ख लड़की, एक ही घर में रहकर तू चाले चलेगी तो क्या किसी को पता नहीं चलेगा क्या? अरे तोहफों की अदला बदली करते हुए मैंने कल रात को ही तुझे देख लिया था कि कैसे तूने खुशी की पेंटिंग बदली और मिहिका के गिफ्ट में जाकर कचरा डाल दिया। क्या? इसका मतलब ये सब अग्नि ने किया है? छी अग्नि, अरे अपने मकसद को पूरा करने के लिए तुमने तो अपनी ही माँ का दिल दुखाया है। अरे कितनी बुरी हो तुम। अग्नि का पर्दाफाश हो चुका था और जिस वजह से वो बहुत डर जाती है। बस बहुत हुआ अब, अब ये इस घर में एक पल भी नहीं रहेगी। निकल यहाँ से, अभी के अभी निकल। फिर मंजरी अग्नि का हाथ पकड़ती है। नहीं मम्मी, मुझे माफ कर दो, मैं ऐसा दोबारा नहीं करूंगी। तुझे कई बार समझा लिया, लेकिन तू अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आने वाली। भाभी, खुशी, मुझे माफ कर दो, मैं तुम दोनों के सामने हाथ जोड़ती हूँ, मैं आज के बाद सच में ऐसी गलती नहीं करूंगी। मुझे सुधरने के लिए एक मौका दे दो बस। प्लीज भाभी, प्लीज खुशी, अपनी बहन को माफ कर दे। जाने दीजिए इसे माँ जी, अब जब ये माफी मांग रही है तो इसे एक आखिरी मौका देते हैं। हाँ माँ, माफ कर दो इसे। फिर मिहिका और खुशी के कहने पर मंजरी अग्नि को एक आखिरी मौका देती है, जिसके बाद अग्नि सुधर जाती है और सबके साथ प्यार से पेश आती है। राजेश के दो बेटे होते हैं, बड़ा बेटा नित्यम और छोटा बेटा समर। नित्यम की शादी संजना से हुई होती है, वही समर की शादी योगिता से। दोनों बेटे अच्छा खासा पैसा कमाते हैं, लेकिन घर सिर्फ राजेश की पेंशन पे ही चलता है। एक दिन की बात है, पापा जी, नित्यम की इस बार सैलरी नहीं हुई है, त्योहारों के कारण पेमेंट लेट होने वाला है, क्या आप मेंटेनेंस के पैसे भर देंगे? आपकी पेंशन तो आ चुकी है ना? तभी सास कविता बोलती है, अरे ऐसे कैसे, पिछले महीने तो सिर्फ एक ही त्योहार था, उसके बावजूद भी सैलरी लेट कैसे हुई? मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आता तुम लोगों का। सासू माँ, मैंने आपसे नहीं ससुर जी से पैसे मांगे हैं। हाँ तो अगर मैंने कुछ बोल दिया तो क्या हुआ उसमें? अरे बाबा बस करो, तुम दोनों अब शुरू मत हो जाओ। बड़ी बहू, मैं पैसे भर दूंगा, तुम चिंता मत करो। नित्यम से कहो कि बेफिक्र रहे। Thank you पापा जी। इतना कहकर संजना अपने कमरे में चली जाती है। बाद में जब कविता संजना और नित्यम के कमरे की सफाई करने जाती है, तब उसे नित्यम के पुराने शर्ट में सैलरी का चेक मिलता है। ये क्या, ये तो नित्यम की सैलरी का चेक है, वो भी पिछले महीने का। इसका मतलब संजना ने हमें झूठ बोला, लेकिन क्यों? कविता वो चेक वैसे ही वापस रख देती है और पुराने कपड़े लेकर चली जाती है। फिर एक दिन, नित्यम बेबी, मुझे ये वाला गाउन चाहिए, अब अगले हफ्ते मेरी फ्रेंड का वेडिंग रिसेप्शन है, मुझे उसमें ये पहनना है, प्लीज दिला दो ना बेबी। संजना, तुम ही बोलती हो ना कि अपने पैसे बचा कर रखो, तो अब तुम ये फिजूल का गाउन क्यों मांग रही हो? अरे मेरे डफर पति, जाकर अपने पापा से पैसे मांगो ना, वो दे देंगे तुम्हें। उनसे कहना कि तुमने किसी दोस्त से पैसे उधार लिए थे और चुकाना ही भूल गए। सिंपल। तुम्हारी माँ थोड़ी सी सख्त है, लेकिन तुम्हारे पापा एकदम नरम दिल है, वो कुछ नहीं कहेंगे तुम्हें, देखना तुम। ठीक है संजना। फिर नित्यम अपने पापा के पास आकर अकेले में उनसे वही झूठी कहानी बताता है और राजेश उसे पैसे दे देते हैं। तभी, ये आप क्या कर रहे हैं जी? आप ऐसे ही इन बच्चों को बिगाड़ रहे हो। एक तो ये लोग घर का कोई खर्चा नहीं उठाते, सारा घर जाकर आपके पेंशन पे ही चल रहा है। कविता, क्यों इतनी चिंता कर रही हो तुम? उनके पास पैसे आएंगे तब वो लोग भी खर्चा करेंगे। अब दोनों को अपना अपना भी तो देखना पड़ता है ना। राजेश थोड़ा भोला किस्म का होता है, इसीलिए बच्चों के प्यार में वो अंधा हो जाता है। एक दिन, अरे बहू, ये सब्जी तुमने क्यों बनाई है? मुझे तो आज मेथी की सब्जी खाने का मन कर रहा था। और तो और तुमने ये भी कहा था कि तुम शुगर फ्री खीर बनाओगी। आपको नहीं पता क्या, हमारी दोनों बहुएं हमसे ज्यादा बूढ़ी हो चुकी है। इन्हें अभी से भूलने की बीमारी हो चुकी है। अब जाने दीजिए ना पापा, खा लीजिए ना जो बना है वो। हाँ पापा, योगिता और संजना भाभी कल आपके पसंद का खाना बना देगी। ठीक है बच्चों, कोई बात नहीं। कविता अपनी दोनों बहुओं पर बहुत गुस्सा हो जाती है। पैसे चाहिए होते हैं तब बराबर ही अपनी मीठी मीठी बातें करती है, लेकिन जब आपको इनसे कुछ चाहिए होता है तब इनके पास बहानों की लंबी लिस्ट तैयार होती है। जाने दो ना कविता, बच्चे हैं, उन्हें मेथी और खीर कहाँ इतनी पसंद आती है, उन्हें आजकल के फूड आइटम्स ही पसंद है। जाने दो जाने दो बोलकर ही आपने चढ़ा रखा है। आप जाने दो जाने दो बोलकर ही चले जाना एक दिन। हम्म। फिर एक दिन जब दूध वाला अपना हिसाब मांगने आता है तभी, एक मिनट है राजू भैया, मैं अभी आपके नंबर पर ऑनलाइन पेमेंट कर देती हूँ। हाँ हाँ करिए, हम यहीं पर खड़े हैं। ओफो, ये बैंक के सर्वर को भी अभी डाउन होना था। क्या हुआ छोटी बहू, क्या परेशानी है? देखिए ना पापा जी, राजू भैया को मुझे उनके हिसाब के पैसे देने हैं, लेकिन मेरा बैंक सर्वर ही डाउन हो चुका है। आप इनको पैसे दे दोगे क्या? मैं आपको बाद में दूंगी। देखना पड़ेगा, एक मिनट। हाँ ये लो, है पैसे। धन्यवाद पापा जी। चलो एक साथ पिछले तीन महीनों के दूध का हिसाब एक बार में ही बूढ़े की पेंशन से चुका दिया। अब मेरे पति का कोई टेंशन नहीं। उन बचे हुए पैसों से हम दोनों मूवी देखने जाएंगे और शॉपिंग भी करेंगे। <laughs> अरे ओ छोटी बहू, मन ही मन क्यों हंस रही हो? किस बात के लड्डू फूट रहे हैं तेरे मन में? जरा हमें भी तो बता। खुशी हो रही होगी ना कि कैसे अपने पैसे बचा लिए और अपने ससुर के पेंशन के पैसे उड़ा दिए। ये आप कैसी बातें कर रही हो सासू माँ? कविता, क्या हुआ अब? कुछ नहीं जी, चल अब जा रसोई में, अपनी जेठानी के साथ हाथ बटाकर सारा काम निपटा जल्दी। कविता को धीरे धीरे अपने बहू बेटों पर शक होने लगता है कि वो पैसे होने के बाद भी अपने पिता के पेंशन को इस्तेमाल कर रहे हैं। एक बार जब दोनों बहुएं घर का सामान खरीदी करने बाहर चली जाती हैं, तभी ससुर जी को बुखार आया होता है और उसी दिन काव्या भी अपने मायके गई होती है। जी बोलिए, क्या हुआ? कविता, मुझे बहुत तेज बुखार आया है, क्या तुम किसी के हाथों गोली भिजवा सकती हो? मैंने अपने दोनों बहुओं को फोन भी किया, लेकिन कोई भी फोन नहीं उठा रहा। सुबह से बाहर गई है वो दोनों, दोपहर का खाना भी नहीं दिया मुझे। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? आपको तो पता ही है ना, मैं अपने मायके आई हूँ। लेकिन आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी बहू को फोन लगाती हूँ और अच्छे से खबर लेती हूँ उन दोनों की। लेकिन संजना और योगिता दोनों अपनी शॉपिंग में इतनी मगन होती है कि वो दोनों सास ससुर के फोन कॉल्स ही नहीं उठाती। इन्हें तो अपनी ससुर की कुछ भी नहीं पड़ी। दोनों सुबह से डोलने गई है बाजार में। जब पैसे चाहिए होते हैं तब बराबर पापा जी पापा जी करती हुई आती है। अब तो मुझे ही मेडिकल वाले को फोन लगाकर उसे घर भेजना होगा। फिर एक दिन, समर बेटा, छोटी बहू और तेरी शादी को लगभग छह महीने पूरे हो चुके हैं, लेकिन तुम दोनों शादी के बाद हमारे गांव के कुल देवी के मंदिर भी नहीं गए। तुम दोनों को जाना चाहिए बेटा। हाँ पापा, मैं हर महीने वहां पर जाने का सोचता हूँ, लेकिन सैलरी में से पैसे बचते ही नहीं। एक तो कमेटी के पैसे भरने पड़ते हैं, ऊपर से इतना इन्वेस्टमेंट किया है, और साथ ही अभी हमारी कंपनी भी भैया की कंपनी की तरह लेट पेमेंट दे रही है। तू पैसों की चिंता मत कर बेटा, जा जाकर गांव में कुल देवी के दर्शन करा, तुझे पैसे मैं दूंगा। अरे वाह, थैंक यू सो मच पापा। अब तो हम भी आधे पैसे डालकर मस्त गोवा घूम कर आएंगे। ये समर और योगिता दोनों कुल देवी के दर्शन के बहाने गोवा घूम कर आते हैं। एक दिन कविता योगिता का फोन देख लेती है, जिसमें उन दोनों के गोवा के फोटोज होते हैं। मैंने तो छोटी बहू का फोन कुल देवी के फोटोज देखने के लिए लिया था, लेकिन ये क्या, इसमें तो कुल देवी का एक भी फोटो नहीं है। इसका मतलब इन दोनों ने हमसे झूठ बोला और कहीं और ही घूमने चले गए। फिर कविता राजेश को सारी बातें बताती है। देखो जी, आप चाहे मानो या ना मानो, लेकिन हमारे बच्चे चालाकी से हमसे ही पैसे लूट रहे हैं। संजना बहू ने तो उस दिन कहा था कि नित्यम की सैलरी नहीं आई है, जबकि बाद में उसी दिन मैंने उसकी अलमारी में नया नया सैलरी चेक पड़ा हुआ देखा। क्या? हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। और तो और समर और छोटी बहू दोनों कुल देवी के दर्शन गए ही नहीं, वो तो कहीं और ही घूम कर आए हैं। हम लोगों ने तो उन्हें देव दर्शन के लिए भेजा था, लेकिन वो तो हनीमून मना कर आ गए। हर बार कोई ना कोई बहाना देकर ये चारों आपके पेंशन से ही घर चलाते आ रहे हैं, और अगर ऐसा ही रहा तो ये कभी नहीं सुधर पाएंगे। ये तुम क्या कह रही हो कविता, मुझे अपने बच्चों पर पूरा भरोसा है। तो आप खुद ही उनकी परीक्षा लेकर देखिए ना, उनके असली चेहरे खुद ब खुद दिख जाएंगे आपको। फिर राजेश उनके सामने एक नाटक करता है। क्या आपके पेंशन के पैसे ऐसे कैसे चोरी हो गए? देखो ना नित्यम बेटा, मैं बैंक से उन्हें निकालकर घर ही ला रहा था, उतने में चोरी हो गए। अब मुझे बहुत टेंशन आ रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, तुम दोनों किस दिन काम आओगे? एक काम करो, तुम मेरे दवाई का खर्चा उठा लेना और घर के बाकी का भी खर्चा करना, और समर बेटा तुम तुम मेरी योगा क्लासेस की फीस भर देना। क्या पापा जी, ये आप क्या बोल रहे हो? अरे घर में मेंटेनेंस, राशन, दूध वाला, धोबी वाला और आने को खर्चे होते हैं, हम ये सब कैसे हैंडल करेंगे? हाँ, ये सारे खर्चे आप पूरा नहीं करोगे तो कौन करेगा? हाँ पापा, मेरी सैलरी अभी तक आई नहीं है। तभी कविता को बहुत गुस्सा आता है। चुप रहो तुम लोग, अरे क्या बेवकूफ समझ के रखा है क्या हमें? कितने दिनों से तुम्हारी सैलरी नहीं आ रही, कभी ये बहाना तो कभी वो बहाना, बहाने पे बहाने देकर अपने पिता की पेंशन के पैसे उड़ा रहे हो तुम लोग। और आखिर खर्चा किस पर करना है? तुम लोगों पर ही ना।
तो खुद का खर्चा उठाने में क्या दिक्कत है? तुम लोग बस झूठ पे झूठ बोले जा रहे हो। कविता ने तुम्हारे सैलरी का चेक देख लिया था नित्यम, और छोटी बहू और समर तुम, तुम्हें हमने कुल देवी के दर्शन के लिए भेजा था, लेकिन तुम दोनों गोवा घूमकर आ गए। ये तुम दोनों ने बहुत गलत किया है, लेकिन अब बस बहुत हुआ, तुम चारों यहाँ पर नहीं रहोगे। क्या? हाँ, तुम दोनों भी कमाते हो, तुम दोनों अपना और अपनी बीवी का ख्याल रख सकते हो और मैं भी तुम्हारी माँ का ख्याल रख सकता हूँ, लेकिन तुम दोनों मेरा ही खून होकर अपने माँ बाप को नहीं संभाल सकते। पापा, ऐसा मत कहिए पापा, हमें माफ कर दीजिए, हमें एक आखिरी मौका दे दीजिए पापा। हाँ पापा, हम ऐसी गलती दोबारा नहीं करेंगे। हम बाहर कहाँ रहेंगे? किराया और डिपॉजिट सब कुछ कितना महंगा हो चुका है। ये मगरमच्छ के आंसू मेरे सामने मत बहाओ और निकलो यहाँ से। बेवकूफ बनाना तुम्हें ही आता है क्या? मैं तुम्हारा बाप हूँ और ये सब नाटक चल रहा था ताकि तुम्हारे असली चेहरे सामने आ जाए। ये देखो मेरे पैसे, कोई चोरी वोरी नहीं हुए, मेरे हाथ में ही है। तुम लोगों की अब इस घर में कोई जगह नहीं है, निकलो यहाँ से। रितेश अपने बेटे को घर से बाहर निकाल देता है और कविता के साथ अकेले खुशी से रहने लगता है।